नमस्कार, मैं भारती कपासे और आप देख रहे हैं N27 news. आज हम बात करेंगे वॉटर मेट्रो की। जी हां, एक नए और रोमांचक सफर पर निकलने के लिए तैयार हो जाइए। ये सफर होगा वॉटर मेट्रो का, जिसकी शुरुआत होगी केरल के कोची से। इस प्रोजेक्ट के लिए 78 इलेक्ट्रिक बोट्स और 38 टर्मिनल तैयार किए गए हैं। यह 10 आइलैंड्स को आपस में जोड़ेगा। इसकी खासियत ये होगी कि इसके जरिए प्रदूषण कंट्रोल करने में सहायता मिलेगी। जी हाँ, वॉटर मेट्रो नाम सुनकर चौंकिए नहीं, ये हकीकत है। अब एक ऐसी metro चलने वाली है जो जमीन पर नहीं बल्कि पानी पर दौड़ेगी। ये सपना साकार होने वाला है केरल में। इस वॉटर मेट्रो को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंगलवार यानी 25 अप्रैल को कोची शहर में हरी झंडी दिखाएंगे। इस स्पेशल metro के लिए 38 टर्मिनल बनाए गए हैं, जबकि कुल 78 बोट्स तैयार किए गए हैं। ये प्रोजेक्ट एक लाख तेरह हजार छह सौ तिरासी करोड़ रुपए की लागत से तैयार हुआ है। वॉटर मेट्रो की सवारी, अ, पर्यटकों के लिए बेहद खास रोमांचक होने वाली है। वॉटर मेट्रो को लेकर कई सवाल लोगों के मन में उठ रहे हैं, तो आइए जानते हैं कि ये प्रोजेक्ट आखिरकार है क्या। क्या है वॉटर मेट्रो प्रोजेक्ट? बता दें, केरल की कमर्शियल राजधानी माने जाने वाले कोची शहर को वॉटर मेट्रो प्रोजेक्ट की सौगात मिलने वाली है। यह कोची और उसके आसपास के बता दें 10 द्वीपों को आपस में जोड़ेगी। इसके लिए 78 इलेक्ट्रिक बोट्स और 38 टर्मिनल तैयार किए गए हैं। प्रोजेक्ट की लागत एक लाख तेरह हजार छह सौ तिरासी करोड़ रुपए है। इसकी सुविधा रोजाना सुबह 7 बजे शुरू हो जाएगी, जो कि रात 8 बजे तक जारी रहेगी, जबकि पीक ओवर के दौरान हर 15 मिनट में वॉटर मेट्रो मिलेगी। इस प्रोजेक्ट को शुरू करने का क्या मकसद है? बता दें, दक्षिण राज्य के केरल में लगातार बढ़ते प्रदूषण और भीड़ को नियंत्रित करने के उद्देश्य को लेकर वॉटर मेट्रो प्रोजेक्ट की परिकल्पना की गई। बताया जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट से न सिर्फ शहर का पॉल्यूशन कम हो जाएगा, बल्कि ट्रैफिक को भी कंट्रोल किया जा सकेगा। इसके साथ ही जल परिवहन, रेल या सड़क परिवहन की तुलना में अधिक बेहतर और एनर्जी एफिशिएंट माना जाता है। वॉटर मेट्रो से 1 लाख से ज्यादा लोगों की सुविधा मिलेगी। कोची वॉटर मेट्रो प्रोजेक्ट का उद्देश्य राइडरशिप बढ़ाने के साथ ही आधुनिक एनर्जी एफिशिएंट प्रदूषण रहित बोट्स की सवारी कराना है। कितने रूट्स पर मिलेगी ये आरामदायक सवारी? बता दें, इस प्रोजेक्ट के तहत 15 रूट्स पर इलेक्ट्रिक बोट चलाने की प्लानिंग की गई है। यह 10 आइलैंड को आपस में जोड़ेगा। ये रूट 78 किलोमीटर के दायरे में फैला हुआ है। लोगों को एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाने के लिए परेशानी ना हो, इसका भी विशेष ध्यान रखा गया है। ये बोट्स एयर कंडीशन होने के साथ ही जाम में फंसे बिना लोगों को कम से कम समय में उनके गंतव्य तक पहुंचा देगा। इसके लिए 78 इलेक्ट्रिसिटी बोट्स तैयार किए गए हैं। इसके साथ ही 38 हाइब्रिड घाट यानी टर्मिनल बनाए गए हैं। स्थानीय लोगों को क्या लाभ होगा? कोची शहर के लिए तैयार किए गए इस प्रोजेक्ट का इस्तेमाल न सिर्फ सार्वजनिक परिवहन के साधन के रूप में किया जाएगा, बल्कि वाटरवेज यानी जलमार्गों से जुड़े क्षेत्रों के विकास को भी बढ़ावा देगी।
यह metro सेवा जिन द्वीपों तक पहुंचाएगी, वहां सड़कों का निर्माण भी कराया जाएगा ताकि टर्मिनल तक आने जाने में यात्रियों को किसी तरह की परेशानी ना हो। इसके अलावा व्यावसायिक तौर पर भी इन क्षेत्रों को बढ़ावा मिलेगा। प्रदूषण रोकने में कितना मददगार? बता दें, KWM यानी कोची वॉटर मेट्रो प्रोजेक्ट के लिए इलेक्ट्रिक बोट्स तैयार की गई है। इसके लिए खास मॉडल बनाया गया है। इन बोट्स को डेवलप करते वक्त इस बात का विशेष ध्यान रखा गया है कि प्रदूषण कम से कम हो। इसके लिए बस, कारों और बाइक से होने वाले प्रदूषण की गणना की गई है। इसके बाद कार्बन उत्सर्जन का अनुमान लगाया गया। ध्वनि प्रदूषण को कम करने के लिए बोट्स में स्पेशल इक्विपमेंट्स लगाए गए हैं, जबकि पावर स्टोर करने के लिए बैटरी भी लगाई गई है। साथ ही 15 मिनट से भी कम समय में बोट्स की बैटरी चार्ज करने के लिए चार्जिंग स्टेशन तैयार किए गए हैं। अभी के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए N27 News.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।